दोस्तों welcome back to channel. आइए स्टार्ट करते हैं Nifty bank Nifty को एनालाइज करना और देखते हैं next week Nifty bank Nifty किस तरीके से काम कर सकता है, कौन कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्या रहनी चाहिए आपकी trading approach Nifty bank Nifty को नेक्स्ट वीक ट्रेड करने के लिए। मेरा नाम सी रजित राजोरिया। वीडियो शुरू करने से आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। आइए बिना किसी देरी से स्टार्ट करते हैं हमारे फॉर्मेट से, जिस फॉर्मेट में हम Nifty को एनालाइज करते हैं। यहाँ पे हम 24th July की एक्सपायरी को हम एनालाइज कर रहे हैं। मंथली एक्सपायरी रहेगी है Nifty की। 24,531 पे मार्केट क्लोज हुआ है, लगभग 29 पॉइंट्स अप, 0.12% की तेजी आपको वीक ऑन वीक बेसिस पे देखने को मिली है। हालांकि मार्केट ने इस वीक में बहुत ही ज्यादा रैली किया है, ऑल टाइम हाई के आसपास मार्केट गया था, बट फ्राइडे के दिन मार्केट में एक डाउनफॉल के चलते वीकली गेन उतना स्ट्रांग आपको देखने को नहीं मिला है। फ्लैट टू फ्लैट बेसिस पे वीकली टाइम फ्रेम पे मार्केट क्लोज हुआ है। कैंडल स्टिक पैटर्न की बात करें, मंथली और वीकली टाइम फ्रेम पे किस तरीके से कैंडल फॉर्मेशन है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मंथली टाइम फ्रेम की कैंडल अगर हम प्लॉट करते हैं तो मंथली टाइम फ्रेम पे आपको एक न्यूट्रल कैंडल देखने को मिल रही है। यहाँ पे आप देखिए ऊपर से विक है, बीच में बॉडी ग्रीन कलर की है, छोटी बॉडी है, विक भी बड़ी है, तो इसको हम न्यूट्रल कैंडल कंसीडर करके चलते हैं। वहीं पर अगर वीकली टाइम फ्रेम पे आप देखेंगे, वीकली टाइम फ्रेम पे आपको एक शूटिंग स्टार पैटर्न देखने को मिल रहा है, जो कि एक बियरिश सिग्नल मार्केट में दिखा रहा है। यहाँ पे एक लंबे मूवमेंट के बाद अगर शूटिंग स्टार पैटर्न देखने को मिलता है और वीकली टाइम फ्रेम, ये एक बियरिश सिग्नल होता है, ट्रेंड रिवर्सल साइन इसको हम बोल सकते हैं। वहीं पे अगर आप डेली टाइम फ्रेम की कैंडल पे भी नजर डालेंगे तो डेली टाइम फ्रेम पे आपको एक बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देखिए एक बढ़िया रैली मार्केट में चल रही थी, इसके बाद ऑल टाइम हाई भी मार्केट ने लगाया, बट फ्राइडे की जो कैंडल है इसने लास्ट डे की कैंडल को पूरी तरह से एंगल्फ कर लिया है, इसे बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न बोलेंगे। वीकली टाइम फ्रेम पे एक शूटिंग स्टार पैटर्न फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पे देखिए कैंडल स्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से तो मार्केट हो जाता है बियरिश वीकली टाइम फ्रेम पे, मंथली टाइम फ्रेम हो जाता है न्यूट्रल। पुट कॉल रेशियो की बात करते हैं, डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा है, 1.01 पे है, ये न्यूट्रलनेस मार्केट में दिखा रहा है। जनरली हमने देखा है फ्राइडे में जब भी मार्केट क्लोज होता है 1 के आसपास ही पुट कॉल रेशियो होता है, तो यहाँ पे भी ट्रेडर्स ने अपनी पोजीशन को सेम कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन में दोनों ही तरफ से सेम पोजीशन लेके रखे हैं open interest point of view से। वहीं पे एफआई की बात करें, एफआई में लगभग 9,500 करोड़ की बाइंग की है, डीआई ने लगभग 3,700 करोड़ की सेलिंग की है। एफआई नेट बायर्स इस मार्केट में निकल के आए हैं लास्ट वीक में। पॉजिटिव और नेगेटिव इवेंट की बात करें तो देखिए पॉजिटिव में यूएस का बिल्डिंग परमिट डेटा एक्सपेक्टेशन को मीट करते हुए आया है, तो यहाँ पे हम प्लस वन देंगे। नेगेटिव साइड में देखेंगे इंडिया का इन्फ्लेशन डेटा फ्राइडे को, लास्ट फ्राइडे को आया था, जिसका रिएक्शन इस वीक में आपको देखने को मिला है, जो कि बड़ा है, इन्फ्लेशन बड़ा है, तो ये एक नेगेटिव पॉइंट रहेगा। ग्रेट ब्रिटेन का इन्फ्लेशन भी बड़ा है, तो ये भी एक नेगेटिव पॉइंट रहेगा, इसको हम माइनस टू देके चलेंगे। नेक्स्ट वीक में कौन कौन से इवेंट्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, देखिए ट्यूसडे में बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट आ रहा है, यूनियन बजट रहेगा 2024 का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट होता है ईयरली बेसिस पे, जो मार्केट मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी लेके आता है। वहीं पर थर्सडे में यूएस का जीडीपी डेटा आएगा, यूएस का ड्यूरेबल गुड्स डेटा आएगा, फ्राइडे में यूएस का पर्सनल इनकम डेटा आएगा। तो इन इवेंट्स पे हमारी नजर रहेगी जो नेक्स्ट जो नेक्स्ट वीक में वॉलेटिलिटी ला सकते हैं। पॉजिटिव और नेगेटिव सेक्टर की बात करें तो पूरे वीक में IT sector green में रहा है और ऑयल एंड गैस सेक्टर खास नेगेटिव में आपको देखने को मिला है। ये सेक्टर्स ने, इन दो सेक्टर्स ने मार्केट को पूरी तरह से ड्राइव किया है लास्ट वीक। मार्केट सिस्टम से देखें तो चेंज परसेंटेज फ्लैट है, जीरो देंगे, मंथली कैंडल न्यूट्रल है जीरो, वीकली कैंडल बेयरिश है minus one, put call ratio flat है जीरो देंगे, एफ आई ए बाइंग कर रहे हैं प्लस वन, एक इवेंट पॉजिटिव में प्लस वन, दो इवेंट नेगेटिव में है माइनस टू, एक सेक्टर पॉजिटिव में प्लस वन, एक सेक्टर नेगेटिव में माइनस वन, टोटल निकल गया था minus one, minus one is a न्यूट्रल रेटिंग। तो भाई present state of market is on a neutral side, ना मार्केट बुलिश की साइड में है ना बियर्स की साइड में इंक्लाइंड है। मार्केट अभी न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से हमको देखने को मिल रहा है। अब आते हैं हम चार्ट पे, अर्ली टाइम फ्रेम पे support and resistance level draw करेंगे और यहाँ पे मार्केट का स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करेंगे, मार्केट किस तरीके से लास्ट वीक में ट्रेड किया है और आगे क्या ट्रेड कर सकता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मंडे का ट्रेडिंग बहुत ही ज़्यादा टाइट, ट्यूसडे में भी बहुत ज़्यादा मार्केट टाइट रहा, वेंसडे में छुट्टी थी मुहर्रम के चलते मार्केट बंद रहा। वहीं पे थर्सडे में एक्सपायरी के दिन आपने बहुत ही बढ़िया मूवमेंट Nifty में देखने को मिला, मार्केट ऊपर गया, नीचे आया और फिर ऊपर गया, तीनों साइड आपको बहुत ही बढ़िया मूवमेंट्स देखने को मिले। Option buying point of view से थर्सडे का दिन बहुत ही बढ़िया रहा। लास्ट डे फ्राइडे में जो भी गेंस आपने थर्सडे में देखे थे वो सारे के सारे गेंस वाइप आउट हो गए हैं। मार्केट ने ऑल टाइम हाई पे जाके एक फॉल्स ब्रेकआउट की तरह आपको देखने को मिला है। यहाँ पे फ्राइडे में सारे के सारे गेंस खत्म हो चुके हैं। फ्राइडे में जिस तरीके से मार्केट बिल्कुल स्लो एंड स्टेडली गिरा है, यहाँ पे प्रीमियम जो पुट साइड के हैं बहुत ही धीरे धीरे बढ़े हैं, तो ऑप्शन बायर को भी इसमें कुछ खास फायदा नहीं मिला है। बट ऑप्शन सेलर ने जिसने कॉल ऑप्शन सेल करके चले हैं उनको बढ़िया गेंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ऑब्वियसली रिस्की ट्रेड था क्योंकि ऑल टाइम हाई पे कॉल ऑप्शन सेल करना अपने आप में एक बहुत ही रिस्की ट्रेड होता है, तो ये उनका फायदा इस वीक में देखने को मिला है फ्राइडे के दिन में। सुपर ट्रेंड इंडिकेटर की बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सुपर ट्रेंड यहाँ पे नेगेटिव हो चुका है, जो कि बेयरिशनेस दिखा रहा है। आरएसआई की अगर आप बात करते हैं, आरएसआई ओवरसोल्ड के आसपास आ चुका है, तो यहाँ पे आरएसआई बता रहा है कि मार्केट में सपोर्ट देखने को मिल सकता है। तो मार्केट में सपोर्ट कहाँ मिलेगा, तो यहाँ पे हम सपोर्ट लेवल की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं twenty four thousand five hundred, twenty four thousand five hundred के आसपास ये राउंड नंबर लेवल है। यहाँ पे मार्केट सपोर्ट गैदर करने की कोशिश करेगा, जो कि एक इंपॉर्टेंट जोन है। बार बार मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश की है पास्ट में। इसके बाद नेक्स्ट सपोर्ट जोन की अगर बात करें तो 24,200 से 300 का जो लेवल है ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन का काम करेगा। ये पूरा जोन देखिए, यहाँ पे बार बार मार्केट ने जंप लिया है, बार बार यहाँ से आपको बाउंस बैक देखने को मिला है, तो ये जोन पूरा एक सपोर्ट जोन का काम करेगा। Ultimately support zone long term point of view देखिए 24,000 का लेवल रहेगा, जो कि बहुत ही दूर है, बट इवेंट के चलते देखा जा सकता है। तो 24,000 का लेवल है, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 24,800 से 850 का जो लेवल है ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। इसके बाद नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल आपको 25,000 राउंड नंबर लेवल रहेगा, जो कि मार्केट अचीव करने की कोशिश कर सकता है। देखिए नेक्स्ट वीक में जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट लाइन अप है, यूनियन बजट आने वाला है, मार्केट बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेजेक्टरी में खड़ा हुआ है, मार्केट ने गेंस भी दिए हैं और लूजिंग भी किया है, तो नेक्स्ट वीक बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आप विक्स पे नजर डालेंगे तो यहाँ पे देखिए इंडिया विक्स की आप बात करें तो इंडिया विक्स भी धीरे धीरे करके स्लो एंड स्टेडली आपको देखने को मिली है, बारह से लेकर बढ़ के लगभग पंद्रह के आसपास आ चुकी है और ये भी एक ब्रेकआउट देने की तैयारी में है। तो जब भी आप जानते हैं बहुत इवेंट कोई इंपॉर्टेंट आता है, मार्केट में फियर फैक्टर बढ़ता है, वॉलेटिलिटी बढ़ती है, तो इंडिया विक्स सबसे पहले बढ़ना स्टार्ट करता है, जो कि एक इंडिकेशन होता है कि मार्केट में वॉलेटिलिटी बढ़ गई है। तो यहाँ पे जैसा कि हमने इलेक्शन के टाइम पे देखा था विक्स को बढ़ते हुए, यहाँ पे देखिए चार पाँच जून के आसपास आपको मई से लेकर जून तक आपको विक्स बढ़ती हुई दिखी थी, वैसे ही यहाँ पे भी विक्स का ब्रेकआउट होता हुआ दिख रहा है आपको। अगर मंडे पे हमको देखना पड़ेगा कि विक्स किस तरीके से ट्रेड होती है, अगर मार्केट में वॉलेटिलिटी रहती है तो आपको risk management point of view से बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा।
जो भी इवेंट के चलते जो भी शार्प मूव्स आते हैं, इसलिए रिस्क को बहुत ज़्यादा मैनेज करके चलिएगा। Money management point of view से सारी जगह पे सारे ट्रेड्स में स्टॉप लॉस जरूर लगाइएगा, क्योंकि बहुत ही वायलेंट मूव्स आ सकते हैं। तो ये स्ट्रक्चर है आपका मार्केट का लेके। मार्केट नेक्स्ट वीक में इवेंट से भरा हुआ है, इसलिए अनसर्टेन है, तो इवेंट बेसिस पे ट्रेड किया जा सकता है। वहीं पे bank Nifty की अगर हम बात करें तो bank Nifty में आप देख पा रहे हैं bank Nifty पूरे टाइम एक रेंज में आपको देखने को मिला है। यहाँ पे देखिए एक अपर बैंड देखने को मिल रहा है 57,000, 52,750 के आसपास। और सपोर्ट जोन की बात करें तो यहाँ पे देखिए 52,250 के आसपास जो है ये सपोर्ट है। तो पूरा टाइम एक रेंज में आपको चलता हुआ bank Nifty दिखा है। आरएसआई भी बहुत ही ज़्यादा साइडवेज है। तो bank Nifty में हालांकि सुपर ट्रेंड देखें तो अभी पॉजिटिव है, जैसे कि Nifty में सुपर ट्रेंड नेगेटिव हो चुका है, bank Nifty में सुपर ट्रेंड अभी पॉजिटिव है, सपोर्ट गैदर करने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे इवेंट के चलते आपको ब्रेकआउट का वेट करना है, किस साइड में मार्केट ब्रेकआउट देता है उसी साइड में आपको पोजीशन बनाने का ट्राई करना है। तो सो bank Nifty में मार्केट पूरी तरह से साइडवेज है, let's wait for the breakout. Event के चलते कोई भी ब्रेकआउट आता है, कंपनीज के रिजल्ट भी आने वाले हैं, देखिए बैंकिंग कंपनी के रिजल्ट आएंगे, उससे भी bank Nifty थोड़ा साइडवेज से बाहर निकलता हुआ दिख सकता है। सो इसी के साथ ध्यान रहे नेक्स्ट वीक एक इंपॉर्टेंट इवेंट लाइन अप है, तो आपको उस हिसाब से रिस्क मैनेज करते हुए ट्रेड करना है। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है, सारे पैरामीटर्स को जज करते हुए हमने एक व्यू बनाने की कोशिश की है। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल आपको क्लियर हुए होंगे। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है please hit the like button, channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। Thank you for watching, happy trading.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.